Hello friends, welcome back my channel. मैं आंचल और आप देख रहे हैं Aanchal boutique चैनल। आज मैं आपके लिए फिर से एक latest poncha design लेके आई हूँ, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
ये देखिए, डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने पोंचा रेडी कर दिया है। मैंने इसके अंदर दोनों लहरिया बना दिया। अब मैं आपको आगे का डिज़ाइन बताती हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पे तीन तीन इंच के गैप में निशान लगाना है इस तरीके से। इसी तरीके से मैं निशान लगा लेना है। ये देखिए, मैंने निशान लगा दिया है। अब मैं आपको आगे का डिज़ाइन बताती हूँ। ये देखिए, मैं इन दोनों निशानों को मिला देना है इस तरीके से। लाइनों को मिला लेना है। मैंने इन लाइनों को मिला दिया है। अब मैं आपको इसके ऊपर सिलाई करके दिखाती हूँ। इसी तरीके से हमें इन सभी लाइनों पर सिलाई कर लेनी है। ये देखिए, मैंने सिलाई कर दिया है। अब मैं आपको आगे का डिज़ाइन बताती हूँ। ये देखिए, मैं इस तरह से ये डिज़ाइन बनाना है।
ये देखिए, इसी तरीके से मैं इन सभी में डिज़ाइन बना लेना है। ये देखिए, मैंने डिज़ाइन बना दिया है। अब मैं आपको आगे का डिज़ाइन बताती हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पे दो लाइनें लगानी है इस तरीके से। इसी तरीके से मैं इन सभी में दो लाइनें लगा लेनी है।
ये देखिए, मैंने डिज़ाइन बना दिया है और दूसरी साइड में मैं इसी तरीके से ये डिज़ाइन बना लेना है। ये देखिए, मैंने डिज़ाइन बना दिया है। अब मैं आपको आगे बताती हूँ। बड़े डिब्बों के अंदर हमें छोटे छोटे डिब्बे बनाने हैं। देखिए इस तरीके से एक पंजे के गैप में यहाँ पे लाइनें लगानी है हमें। देखिए इस तरीके से। ये देखिए, मैंने लाइनें लगा दी हैं। अगर आप चाहें तो इनके अंदर डिब्बे बना सकते हैं, वरना ऐसे भी ये बहुत सुंदर लग रही हैं। पर मैं आपको इनके अंदर डिब्बे बनाना बताती हूँ। दूसरी साइड भी हमें एक एक पंजे के गैप में लाइनें लगा लेनी है इस तरीके से। ये डिब्बे हमें इन सभी में बना लेने हैं। ये देखिए, मैंने डिज़ाइन कंप्लीट कर दिया है। ये काफ़ी सुंदर है।
होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में।